हेलो साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 25 जनवरी 2023 का सेकंड शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे सोशल स्टडी या social science. साथियों, सामाजिक विज्ञान के जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में बनते हैं सभी क्वेश्चनों को इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। अगर साथियों इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र और हिंदी की वीडियो बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस से। इकतीस में दे रखा है, बंदरगाह शब्द को मध्ययुगीन काल में किसके लिए इस्तेमाल किया गया? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं। बंदरगाह, बंदरगाह शब्द को मध्ययुगीन काल में निम्न काल में किसके लिए इस्तेमाल किया गया? नीचे चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर इकतीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही इकतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ये गुलामों के लिए इस्तेमाल किया गया बंदरगाह। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस में पूछा है, हमें आरंभिक कृषकों व पशुपालकों के बारे में कैसे पता चला? ये कहता है हमारे पास उस समय का लिखित रिकॉर्ड है। बी कहता है हमारे पास अनाज और जानवरों की हड्डियों के साक्ष्य हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, इन चार ऑप्शन को पढ़ के बत्तीस का सही आंसर बताना है। साथ ही बत्तीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही बत्तीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, इसमें केवल बी ऑप्शन सही है, यानी बी ये वाला सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतीस। तैतीस में पूछा है, आईने अकबरी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। ये कहता है यह अबुल फजल द्वारा लिखा गया है। बी कहता है इसमें निम्न इसमें विभिन्न प्रकार की चीजों, फसलों, कीमतों, राजस्व और मजदूरी वगैरह का सांख्यिकीय विवरण है। सी कहता है यह अकबर के पूर्वजों का विवरण देती है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर तैतीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों तैतीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी ए और बी इसमें सही होंगे। यानी ए कहता है यह अबुल फजल द्वारा लिखा गया और बी कहता है इसमें विभिन्न प्रकार की चीजों, फसलों, कीमतों, राजस्व और मजदूरी वगैरह का सांख्यिकीय विवरण है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस।
चौंतीस में पूछा है, इक्तादार और जमी, इक्तादार और जागीरदार के विषय में कौन सा कथन सही है? ये कहता है, यह पद विशिष्ट क्षेत्रों के नायकों, सैनिकों के क्रमशः दिल्ली सल्तनत और गुलाम शासकों में दिए जाते थे। बी कहता है, वे अपनी भूमि क्षेत्र जिसे क्रमशः एकता और जागीर कहते थे, वहाँ रहकर वहाँ का प्रशासन चलाते थे। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों चौंतीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी केवल ए सही है, यानी इसमें ए ऑप्शन सही है, यानी ये पद विशिष्ट क्षेत्रों के नायकों यानी सैनिकों को क्रमशः दिल्ली सल्तनत और गुलाम शासक में दिए जाते थे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस में मिलान चिन्ह करना है आपको। आपका विलियम्स जोन्स, विलियम्स जोन्स हो जाएगा सेकंड से, यानी प्राचीन संस्कृति का सम्मान। रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर हो जाएँगे ऑप्शन नंबर चौथे से, यानी प्राकृतिक वातावरण में सीखना। महात्मा गांधी, महात्मा गांधी हो जाएँगे तीसरे से, यानी अंग्रेजी शिक्षा के आलोचक। और Thomas Macaulay, Thomas Macaulay option number पहले से हो जाएँगे, यानी अंग्रेजी भाषा का प्रसार। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा गया है, कथन ए व बी को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव कीजिए। कथन ए दे रखा है, अशोक का धम्म ईश्वर की पूजा पर बल देता था। कथन बी दे रखा है, अशोक का धम्म बुद्ध के उपदेशों से प्रेरित था। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही छत्तीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी केवल बी ऑप्शन इसमें सही है, यानी बी ऑप्शन यानी ये वाला, यानी अशोक का धम्म बुद्ध के उपदेशों से प्रेरित था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है, औपनिवेशिक भारत के संदर्भ में इन वाक्यों पर विचार करें और सही विकल्प ढूंढें। ए कहता है, अंग्रेजों ने जनजातियों के कल्याण के लिए वनों में गांव बसाने का निर्णय लिया। बी कहता है, औपनिवेशिक अधिकारियों ने जनजातियों को इस शर्त पर कि वे वन विभाग के लिए श्रमिकों के रूप में काम करेंगे, वनों में कुछ टुकड़े भूमि पर झूम खेती की अनुमति दी। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर क्या होगा?
साथियों क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी ए असत्य है और इसमें बी सत्य है। आपका ए असत्य होगा यानी ए और बी सत्य होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस में पूछा है इक्यानवेवीं शताब्दी के आदिवासी समूहों के बारे में निम्नलिखित दो कथनों को पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। ए कहता है वे झूम खेती करते थे, जानवरों का शिकार करते थे और वन्य उत्पादों को इकट्ठा करते थे। बी कहता है वे जगह खेती करते थे, वे एक जगह खेती करते थे, जानवरों का पालन और पोषण करते थे। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के अड़तीस का सही आंसर आपको बताना है। साथ ही अड़तीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों इसमें सही होंगे, यानी आपका ए और ऑप्शन नंबर बी इसमें सही होंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में सुधार आंदोलन को उनके उद्गम स्थान से मिलान करें। ये नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। उनतालीस यानी थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, यानी मिलान चिन्ह करना है आपका। वेद समाज, वेद समाज किससे संबंधित होगा? ये आपका मद्रास से। प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज हो जाएगा आपका मुंबई से। और सिंह सभा, सिंह सभा किससे हो जाएगी ये साथियों? लाहौर से। सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसमें तीसरा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सामाजिक सुधार और जाति उन्मूलन के संदर्भ में सही है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। चालीस का ऑप्शन नंबर सही क्या होगा? साथियों चालीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी राम मोहन राय ने जातिगत असमानता को चुनौती देने वाली बुद्ध संप्रदाय की एक पाठ्य सामग्री का अनुवाद किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस में पूछा है निम्नलिखित कथनों ए तथा बी पर विचार करें। कथन ए दे रखा है हेनरी विलियम डिरोजिया के विद्यार्थियों ने परंपराओं और नीतियों का खंडन किया। उन्होंने स्त्रियों के लिए शिक्षा की मांग की और विचार एवं अभिव्यक्ति की आज़ादी के लिए अभियान चलाया। कथन बी दे रखा है हेनरी के विचार अमूल परिवर्तनकारी थे तथा उन्होंने अपने शिष्यों को सभी प्रकार के सत्ता पर प्रश्न उठाने के लिए प्रोत्साहित किया। सही विकल्प चुनें। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर क्या होगा?
साथियों इकतालीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों सही हैं और बी सही व्याख्या करता है ए की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में पूछा है, निम्न वाक्यों पर विचार कर सही विकल्प का चुनाव करें। ये कहता है, आमूल परिवर्तनवादी नेता मध्य मार्गवादी नेताओं की आलोचना उनके आत्मनिर्भरता और रचनात्मक कार्यों पर ज़ोर देने के कारण करते थे। बी कहता है, आमूल परिवर्तनवादी नेताओं का तर्क था कि लोगों को सरकार के नेक इरादों के भरोसे नहीं रहना चाहिए। सी कहता है, आमूल परिवर्तनवादी निवेदनों की राजनीति में विश्वास करते थे। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर को बताना है। बयालीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही बयालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी केवल बी सत्य है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतालीस। तैतालीस में पूछा है, असहयोग आंदोलन के विषय में इन वाक्यों पर विचार करें, सही विकल्प चुनें। ये कहता है, इस आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों के आयाम में अत्यधिक बुद्धि हुई, वृद्धि हुई। बी कहता है, इस आंदोलन के दौरान ब्रिटिश प्रदांत उपाधियों को लौटा गया और विधानमंडलों का बहिष्कार किया गया। सी कहता है, इस आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। तैतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों तैतालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी दोनों बी और सी सत्य हैं। आपके इसमें आपके बी और सी इसमें सत्य हैं। बी में कहा गया है, इस आंदोलन के दौरान ब्रिटिश प्रदत्त उपाधियों को लौटाया गया और विधानमंडलों का बहिष्कार किया गया। सी कहता है, इस आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में पूछा है, भारतीय संविधान ने पहली बार खालिस्तान से ऊपर की आयु के लिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया। खालिस्तान की जगह पर क्या आएगा? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। साथियों चौवालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी 21 से ऊपर की आयु के लिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में पूछा है, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार ग्रहों का आधे ग्रहों का उचित क्रम कौन सा है? साथियों ये सूर्य से पूछा है, तो 45 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी क्रम हो जाएगा बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में पूछा है, किस देशांतर को भारत के लिए मानक यामोत्तर माना गया है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों छियालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बयासी डिग्री, यानी साढ़े बयासी डिग्री पूर्व। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है, निम्न जोड़ों पर विचार करें। ये कहता है रूढ़ प्रतीक मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे सभी आसानी से समझ सकते हैं। बी कहता है रेखाचित्र बड़े पैमाने पर छोटे क्षेत्र का आरेखण। सी कहता है खाका एक आरेखण जो यादृच्छिक और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होता है। ऊपर दिए हुए जोड़ों में से कौन सा सुमेल है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों सैंतालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी केवल ए ऑप्शन इसमें सही होगा, यानी आपका जो है ए यानी रूढ़ प्रतीक। मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे सभी आसानी से समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में पूछा है निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। अब कथन ए दे रखा है कुछ देशों का अक्षांशीय विस्तार काफी अधिक है। कारण आर दे रखा है कुछ देशों में एक से अधिक मानक समय अपनाए गए हैं। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों अड़तालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी ए तथा आर दोनों सही हैं, किंतु आर सही व्याख्या नहीं करता है ए की, यानी इसमें आपके ए भी सही है और आर भी सही है, परंतु जो आपका ये आर है ये ए की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में सही विकल्प के साथ मिलान करें, ये आपको मिलान चिन्ह करने हैं उनचास में। साथ ही आपका बीकानेर, बीकानेर के ये क्या है? ये एक गर्म देश है। मुंबई, मुंबई क्या है आपका? मुंबई आपका ये आर्द्र है, ना तो गर्म है ना ठंडा है।
मौसिन राम मोनिस राम ये आपका वर्षा क्षेत्र है। मानस राम यानी दिसपुर में पड़ता है। और द्रास, द्रास यानी ये क्या है, ये एक ठंडा ठंडी जगह है ये। साथ ही इसका ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में पूछा है, भारत के कौन से भाग में लगभग सभी प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती हैं जो भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर मिलती हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर क्या होगा? साथ ही पचास का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी हिमालय, हिमालय पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में पूछा है, मिलान करें तथा उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ये आपको मिलान करना है इक्यावन में। आपका अपक्षय, अपक्षय हो जाएगा आपका सेल, सेलों का टूटना, ए का ऑप्शन नंबर सेकंड से हो जाएगा। और अपरदन, अपरदन यानी बी का आपका ऑप्शन नंबर पहले से हो जाएगा, यानी भूदृश्य पर होने वाला क्षय। और विसर्प, विसर्प यानी सी हो जाएगा आपका चौथे से, यानी नदी द्वारा निर्मित बड़े मोड़। तटबंध यानी डी हो जाएगा आपका तीसरे से, यानी नदी की उत्थित तट। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में पूछा है, नीचे दी गई ए व बी विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल की परत की पहचान कीजिए। ए कहता है आयन मंडल इस परत का एक भाग है। बी कहता है रेडियो संज्ञा संचार में यह परत मदद करती है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन का सही आंसर क्या होगा? साथियों बावन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बाह्यमंडल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में पूछा गया है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। ये कहता है ध्रुव बर्फ से ढके हुए हैं क्योंकि आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ती है। बी कहता है ध्रुव उच्च अक्षांशों पर हैं और सूर्य की किरणें यहाँ तिरछी पड़ती हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। तिरपन का सही आंसर क्या होगा? साथियों तिरपन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। इसमें ए गलत है और बी सही है। इसमें आपका ए गलत होगा और इसमें बी इसमें सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवन।
चौवन में पूछा है, मरुस्थल के संबंध में निम्न दो कथनों पर विचार कीजिए। ये कहता है, ये कहता है ठंडा मरुस्थल लद्दाख बर्फीली हवाओं और तेज जलाने वाले सूर्य का ताप अनुभव करता है। बी कहता है कि गर्म मरुस्थल सहारा में रातों अत्यंत ठंडी होती हैं और तापमान गिरकर लगभग जीरो डिग्री तक पहुंच जाता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। चौवन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही चौवन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। इसमें ए तथा बी दोनों सही हैं, आपका ए भी सही है और ऑप्शन नंबर बी भी इसमें सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है, इन वाक्यों पर विचार कर सही विकल्प चुने। ए कहता है जनसंख्या पिरामिड का चौड़ा आधार चौड़ा आधार भविष्य में बढ़ती हुई श्रमिक शक्तियों का संकेत देते हैं। बी कहता है एक देश की जनसंख्या में बड़ी संख्या में छोटे बच्चों की संख्या होने से देश के लिए श्रम बाजार में आर्थिक लाभ की स्थिति होती है। जनसंख्या पिरामिड का आधार मृत्यु स्तर और शिखर शिखर जन्म संख्या दर्शाता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर पचपन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही पचपन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, इसमें केवल ए ऑप्शन सही होगा, यानी ए, यानी जनसंख्या पिरामिड का कौन सा आधार भविष्य में बढ़ती हुई शक्ति श्रमिक शक्तियों का संकेत देता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन में पूछा है प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन के संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। ये कहता है विश्व के अनेक भागों में मनुष्यों ने अपने क्रियाकलापों से अनेक जातियों के प्राकृतिक आवासों में उथल पुथल कर दी है। बी कहता है प्रजातियां जो विलुप्त होने के कगार पर हैं उनको जागरूकता बढ़ाने से संरक्षित किया जा सकता है। सी कहता है भारत में शेरों, चीतों, बाघों, भारतीय सारंग का शिकार अवैध है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर क्या होगा? साथियों छप्पन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों सही है। आपका इसमें ए सही है और बी सही है। ए कहता है विश्व के अनेक भागों में मनुष्य ने अपने क्रियाकलापों से अनेक जातियों के प्राकृतिक आवासों में उथल पुथल कर दी है। बी कहता है प्रजातियां जो विलुप्त होने की कगार पर हैं उनकी जागरूकता बढ़ाने से संरक्षित किया जा सकता है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है, एक फसल के संबंध में निम्न को पढ़िए। ये कहता है यह उष्णकटिबंधीय और अपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। बी कहता है इसे उच्च तापमान यानी उच्च आर्द्रता तथा उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। सही विकल्प का चयन करें। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी चावल। क्वेश्चन है आपका, ये आपको दे रखा है, एक फसल के संबंध में निम्न को पहचानें। ए और बी विकल्प दे रखे हैं और सही विकल्प का चयन करना है। इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी चावल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा है, हमारे आसपास रहने वाले बहुत से लोग गरीब हैं और उनके पास खाने या पहनने के लिए पर्याप्त नहीं है। कभी-कभी उनके पास रहने के लिए जगह भी नहीं होती है। इसका कारण है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी असमानता। अगला next question, question number fifty nine. Fifty nine में पूछा है, यदि आप छत्तीसगढ़ के गांव में राजकीय विद्यालय में अध्यापक कर रहे हैं, अध्यापन कर रहे हैं तो समानता असमानता की चर्चा के लिए किस समूह को उदाहरण के लिए स्थानीय संदर्भ में प्रयोग करेंगे? ये चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। फिफ्टी नाइन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही फिफ्टी नाइन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बैग। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ। साठ में पूछा है, यदि एक अध्यापिका लेखपाल या कानून गो जैसे शब्द प्रयोग कर रही है तो वे किस अध्याय यानी पाठ को पढ़ा रही है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, इन चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी भू राजस्व रिकॉर्ड। साथियों, आज सामाजिक विज्ञान के जितने भी क्वेश्चन थे इस वीडियो में हमने सभी क्वेश्चनों को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।